नमस्कार, आप सबका अपने YouTube channel enjoy with RC singh में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, इसके पहले की वीडियो आपने देखा गुप्त ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा का मात्रक क्या होता है, गुप्त ऊष्मा का उसका सूत्र क्या कैसे बना, उसकी विमा कैसे बनाई जाती है और हम लोग उसका फार्मूला कैसे बना पाते हैं, इसके बारे में पिछली वीडियो में हमने चर्चा की थी। आज के वीडियो में हम बात करेंगे वेग प्रवणता के बारे में। चलिए समझिएगा, वेग प्रवणता, वेग प्रवणता को हम लोग समझेंगे इस वीडियो में। अच्छा, हम आपको बता देना चाहते हैं वेग प्रवणता को इंग्लिश में क्या कहते हैं। Velocity, Velocity gradient बोलते हैं। Velocity gradient क्या बोलते हैं वेग प्रवणता को। अब हम लोग सीखेंगे वेग प्रवणता का फार्मूला क्या बनेगा। वेग प्रवणता का जो फार्मूला बनता है, वेग परिवर्तन, समझिएगा, वेग परिवर्तन, वेग परिवर्तन अपान बटे दूरी होती है, वेग परिवर्तन अपान दूरी होती है। अच्छा, वेग परिवर्तन बटे दूरी क्या है, किसका सूत्र है, वेग प्रवणता का, अर्थात Velocity ग्रेडियंट का। Velocity gradient, यदि हम लोग वेग प्रवणता का संक्षेप में फार्मूला बनाएं तो क्या बनेगा। अगर देखा जाए वेग प्रवणता है तो डेल we equal to वेग परिवर्तन है तो डेल we अपान डिस्टेंस है, दूरी है तो डेल वाई लिख सकते हैं। तो एक फार्मूला आपका यहाँ से बन गया। अब ये फार्मूला बन गया है संक्षेप में भी, और वेग प्रवणता इक्वल टू कितना हो जाएगा, वेग परिवर्तन अपान दूरी होती है। अब हम लोग आसानी से इसका मात्रक निकाल सकते हैं। अच्छा, वेग परिवर्तन है तो वेग पर अगर मात्रक हम लोग निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा, वेग है ना, वेग का मात्रक क्या होता है आप सब जानते हैं। वेग का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड होता है, आप सब जानते हो। अब बताइए दूरी है ना, दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर होता है, तो दूरी का मात्रक मीटर होता है। तो बात समझिएगा, यहाँ आपको दिख रहा है कि एक मीटर जो है नीचे है, एक मीटर ऊपर है, तो ये हम लोग काट दिए तो यहाँ से साफ साफ दिख रहा है कि एक बटे ये सेकंड आया। अच्छा, तो ये जो मात्रक इसका निकल के आएगा तो हम लोग लिख सकते हैं प्रति सेकंड। इसका किसका मात्रक निकल के आया, प्रति सेकंड किसका मात्रक निकल के आया, वेग प्रवणता का मात्रक निकल के आया क्या, प्रति सेकंड। इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं प्रति सेकंड ऐसे। अगर हम आपको बता दे रहे हैं कि वेग प्रवणता का, वेग प्रवणता का जो मात्रक होता है प्रति सेकंड होता है, या इंग्लिश में ऐसे लिखा जाता है, तो हम लोग अगर वेग प्रवणता का मिल गया मात्रक तो आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं इसके विमा। देखिएगा, समझिएगा कहाँ से, यहीं से हम लोग निकाल सकते हैं, समझिएगा। अच्छा, प्रति सेकंड लगा है ना, तो हम लोग अगर लिखें टी फॉर टाइम होता है ना, समय के लिए टी लिखा जाता है, प्रति सेकंड है तो इसके ऊपर जाए क्या हो जाएगा, माइनस वन लग जाएगा। तो हम लोग लिख सकते हैं टी की पावर माइनस वन। या कहीं कहीं पर आप पाओगे वेग जो प्रवणता होता है उसका जो विमा आप पाओगे लिखी जाती है m की पावर जीरो, एल के पावर जीरो और टी माइनस कितना वन। ऐसा ये क्यों हुआ? क्योंकि इसका यह स्वरूप होता है, ठीक है। यानी कि विमा यानी विमी विश्लेषण में यदि आपको मिलेगा तो यही सही होगा। तो अब हम ले चलते हैं आपको अगले वाले टॉपिक पर। विमा के अगली क्लास में हम लोग लेते हैं प्लांक नियतांक, ठीक है, प्लांक नियतांक। अब ये समझेगा प्लांक नियतांक होता क्या है, प्लांक नियतांक किसे कहते हैं, इन सभी बातों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। प्लांक नियतांक, इसको इंग्लिश में हम लोग कहें तो प्लांक हो जाएगा प्लांक कांस्टेंट। प्लांक कांस्टेंट ये इसका फर, ओ, क्या बनता है, इंग्लिश बनती है प्लांक कांस्टेंट। प्लांक कांस्टेंट क्या है, यानी कि प्लांक नियतांक क्या है, इसी के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो समझिएगा प्लांक नियतांक होता क्या है, यानी कि प्लांक कांस्टेंट के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो प्लांक नियतांक का जो फार्मूला होता है, प्लांक नियतांक हम लोग पहले फार्मूला समझेंगे। प्लांक नियतांक जो फार्मूला होता है यानी कि इसका जो सूत्र बनता है, ऊर्जा अपान आवृत्ति होती है। ऊर्जा अपान क्या होती है, आवृत्ति। ये प्लांक नियतांक के बराबर क्या हो जाएगा, ऊर्जा अपान आवृत्ति। अगर हम लोग इसको संक्षेप में लिखना चाहें तो बात समझिएगा, जो प्लांक नियतांक है, प्लांक नियतांक को हम आपको बता दें कि ये एच से प्रकट किया जाता है। एच आपको बता दें ये जो है रोमन लिपि में लिखी जाती है, रोमन लिपि में लिखी जाती है। और अगर हम लोग प्लांक नियतांक का एच सिंबल लिए, ऊर्जा को हम लोग ई ले लेंगे तो बताइए इसका जो संक्षेप में फार्मूला बनेगा एच इक्वल टू कितना हो जाएगा, ई फॉर एनर्जी और फ्रिक्वेंसी यानी कि एफ होता है, फ्रिक्वेंसी को हम लोग वी से प्रकट करें तो H H equal to E by V हो जाएगा। या आपको आपके जो बुक में दिया रहता है वो ई इक्वल टू दिया रहता है, E equal to E equal to H V दिया रहता है, ठीक है। यही फार्मूला आपको दिखाई देगा। ये इम्पोर्टेंट फार्मूला है। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसी सिद्धांत को प्लांक यानी मैक्सवेल प्लांक ने दिया था। अब मैक्सवेल प्लांक क्या होता है, आइए हम लोग चर्चा करें। अब आपको बता दें कि E equal to H V है, तो जहाँ पर आपको बता दें जहाँ एच, एच क्या है, प्लांक नियतांक है, प्लांक नियतांक है, यही प्लांक नियतांक है, ठीक है। इसी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो प्लांक नियतांक किसने दिया? प्लांक नियतांक एक जर्मनी के वैज्ञानिक थे, जर्मन वैज्ञानिक ने, उन्होंने दिया प्लांक नियतांक। ये प्लांक नियतांक क्या है? एक सिद्धांत है, ठीक है। प्लांक नियतांक क्या है? एक सिद्धांत है जो मैक्सवेल, इनका पूरा नाम क्या है? Max, Max Planck, Max Planck, इनका पूरा नाम था मैक्स प्लांक या मैक्सवेल प्लांक। तो मैक्स प्लांक जो नियम दिए थे वो क्या नियम था, इनका सिद्धांत क्या था? ई बराबर एच वी। आपको बता दें, कभी-कभी एग्जाम में ये पूछा जाता है कि प्लांक नियतांक यानी कि एच की वैल्यू क्या होगी, तो एच की वैल्यू हम आपको बता दें, ये एग्जाम में काफ़ी पूछा गया है, six point six two six into ten to power minus thirty four होता है। Thirty four, six point six two six into ten to power thirty four, ये किस में होता है? इसकी राशि आपको लिख दें, किलोग्राम वर्ग मीटर प्रति सेकंड होता है। अब बात आती है प्लांक नियतांक का मात्रक के बारे में। तो प्लांक नियतांक के मात्रक के बारे में चर्चा करने के लिए यहीं से आपको लेना पड़ेगा। प्लांक नियतांक का जो फार्मूला है वो ऊर्जा अपान आवृत्ति है। तो ऊर्जा अगर बात करें ऊर्जा, तो कार्य करने की क्षमता को ही ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। तो ये जब वर्क करते हैं तो वर्क क्या फार्मूला क्या होता है? एफ इन टू डी होता है, ठीक है। आवृत्ति ये फ्रिक्वेंसी है, इसका आपको निकालते हो, ठीक है। अब आपको यहीं से हम बताते हैं इसका फार्मूला कैसे बनेगा और इसका मात्रा कैसे बनेगा। चलिए आपको समझाते हैं। देखिएगा, अच्छा ये बताइए डब्लू बराबर क्या होता है? एफ इन टू डी। अब जब एफ बराबर क्या है? फोर्स है, फोर्स यानी एफ बराबर क्या होता है? यह बराबर, यह बराबर एम इंटू ए होता है। तो डी है ही है पहले से ऑलरेडी, ठीक है, डी तो रहेगा। तो यहाँ से हम लोग निकाल पाएंगे, क्या निकाल पाएंगे? इसका मात्रक, वो देखिएगा। अब देखिए क्या बनेगा, इसका मात्रक हम लोग लिखने चल रहे हैं। अब यहाँ समझिएगा, प्लांक नियतांक का मात्रक हम लोग निकले चल रहे हैं। तो यहाँ बताइए यम क्या है? मास यानी द्रव्यमान है, तो बताइए क्या हो जाएगा, और डी यहाँ पर लगा हुआ है, ध्यान दीजिएगा। तो यानी कि यम क्या है? मास यानी किलोग्राम हो जाएगा कि ग्रा हो जाएगा। अब ए क्या है? एक्सेलरेशन है, त्वरण है, क्या हो जाएगा इसका? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, इसका मात्रक क्या होता है? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। और डी फॉर डिस्टेंस है, डिस्टेंस का मात्रक क्या होता है? मीटर होता है, ठीक है। इतना आपने लिख लिया। अब नीचे क्या है? आवृत्ति है ना, आपको देख लीजिए यहाँ पर क्या है? आवृत्ति है। आवृत्ति का जो मात्रक होता है प्रति सेकंड होता है, आपको इसके पहले जस्ट हमने बताया है। तो यहाँ से प्लांक नियतांक का जो मात्रक निकलेगा वो कैसे निकलेगा समझिएगा।
अगर ये सेकंड है, ये ऊपर जाएगा प्लस में हो जाएगा, ठीक है, तो हम लोग लिख सकते हैं किलोग्राम, किलोग्राम वर्ग मीटर, क्योंकि ये मीटर मीटर क्या हो जाएगा वर्ग मीटर। अगर लिखें तो सेकेंड, सेकंड ये ऊपर जाएगा सेकंड बटे ये नीचे है ना, प्रति लगा मतलब नीचे, सेकंड स्क्वायर हम लोग लिख सकते हैं ऐसे। अब ध्यान दीजिएगा, आपको स्पष्ट ये दिख रहा है कि एक सेकंड यहाँ है, एक सेकंड यहाँ है, तो इसकी घात काट दिए तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ से क्या निकलेगा, यहाँ से ये निकलेगा किलोग्राम यानी कि ग्रा, ठीक है, वर्ग मीटर, वर्ग मीटर, और क्या बनेगा, ये ऊपर जाएगा किलोग्राम वर्ग मीटर प्रति क्या हो जाएगा सेकंड, ठीक है, क्या हो जाएगा प्रति सेकंड, क्योंकि ये ऊपर जाएगा एक घात तो क्या हो जाएगा प्रति सेकंड। इसको हम लोग इंग्लिश में लिख सकते हैं ऐसे, क्या लिख सकते हैं, किलोग्राम वर्ग मीटर प्रति सेकंड। तो यहाँ से आपने देखा कि इसका जो मात्रक आया, किसका मात्रक, प्लांक नियतांक का मात्रक, प्लांक नियतांक का जो मात्रक निकला किलोग्राम वर्ग मीटर प्रति सेकंड। लेकिन किलोग्राम वर्ग मीटर प्रति सेकंड अगर आ गया, जैसे ही मात्रक आता है तो वहाँ से आप क्या निकाल सकते हैं, उसकी विमा निकाल सकते हैं, बहुत इजी हो जाता है, ठीक है। कैसे देखिए, किलोग्राम है ना, किलोग्राम लिखते हो यम, यम क्यों लिखता, क्योंकि मास होता है। ये वर्ग मीटर है, लेंथ होता है, एल पावर टू लिखोगे आप। अब प्रति सेकंड है ना, टी के पावर कितना हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। अब इसे क्या करना है, सीक्वेंस में कर देना है बस, तो प्लांक नियतांक का विमा निकल के आ जाएगा, ठीक है। देखिएगा तो लिखेंगे M L square, M L square अर्थात टी माइनस कितना हो जाएगा, टी माइनस कितना वन। तो यहाँ से आपको मिल गया, क्या मिला कि प्लांक नियतांक, ठीक है। प्लांक नियतांक का जो विमा आया है वो M L square T minus one आया है। तो प्यारे मित्रों, पहले आप, आपको एक बार फिर से बता देते हैं, ये किलोग्राम वर्ग मीटर प्रति सेकंड ये है क्या है, प्लांक नियतांक का मात्रक है। और आपको हमने बताया प्लांक नियतांक का मान क्या होता है, यानी कि प्लांक नियतांक एच क्या है, एच रोमर लिपि में लिखी गई है, तो एच का वैल्यू कितना होता है, six point six two six into ten power minus thirty four kilogram वर्ग मीटर प्रति सेकंड होता है। और ये मैक्सवेल प्लांक यानी कि जो प्लांक नियतांक है वो जर्मनी के वैज्ञानिक थे, मैक्स प्लांक ने ही दिया है। इन्हीं के सिद्धांत पर क्या बना है, ई बराबर एच वी बना है। ई बराबर एच वी क्या है, मैक्स प्लांक ये सिद्धांत है। और इसका जो हमने बताया मैक्स यानी कि प्लांक नियतांक का जो फार्मूला है वो ऊर्जा अपन आवृत्ति है, जिसे हम लोग लिखें क्या, H upon H equal to E by V. E for क्या है, एनर्जी है, क्यों वी क्या है, अर्थात आवृत्ति, आवृत्ति मतलब क्यों होता है, फ्रिक्वेंसी होती है, एफ होती है, तो इसके लिए हमने वी लिखा। तो इसका जो फार्मूला बना है E equal to H V लिखा गया है। प्यारे मित्रों, ये हमारी वीडियो कैसी लगी है आप कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।